नमस्कार दोस्तों मैं पुस्पेंदर आप सभी लोग का अपने YouTube चैनल Informate Institute में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो भी हमारे डिपार्टमेंटल एक्जाम्स होते हैं प्रोमोशन वाले जैसे कि GDS to MTS, GDS to Postal Assistant and Sorting Assistant, GDS to Postman इन सभी एक्जाम्स में जो पेपर दूसरा होता है इसका conduct करा जाता है उस पे पत्र लेखन का एक questions आता है और यह पत्र जो आता है तो इस पे 10 number, 10 number का प्रश्ण होता है यदि आप इसे अच्छे से लिख लेते हैं, अच्छे से कर पाते हैं तो आपका 10 number confirm रहता है और यह बहुत ही सरालेवम सिंपल होता है और यह लगभख सभी को पता भी होगा लेकिन 2-4 साथी हमारे personally मुझे message करके बोले कि हमें पत्र लेखन का एक format बना दिजिए कि हमें किस प्रकार से लिखना होता है तो यह बीडियो खासता और से उन्हीं के लिए है जिनको थोड़ा बहुत doubt लगता है इसको पढ़ाई करने में पत्र लेखना में किस प्रकार से करना है इस बीडियो में हम आद दिखाएंगे इसका format कैसे होता है किस प्रकार से होते हैं और पत्र जो आपके लिखने को आते हैं तो पत्र दो प्रकार के आते हैं पहला होता है अफशारिक और फिर अनफशारिक, तो हम इन दोनों पत्रों को देखेंगे और उस दोनों का फार्मेट भी देखेंगे, चलिए बीडियो में आगे वड़ते हैं, पत्र लिखते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो यहां पास हमें ध्यान दे तो उसे ऐसा अनुभव होना चाहिए कि आप उसके पास में इस्थित हैं उसे ऐसा अनुभव होना चाहिए सरलता में जो भी वाक हम लिखते हैं लेटर में जो भी पत्र में लिखते हैं वो एक सरल भासा में होना चाहिए यदि हम कठिन भासा का उप्योग करते हैं तो लेटर पढ़ने वाले को पत्र पढ़ने वाले को थोड़ी सी कठनाईयां आ सकती हैं और उसे अच्छा नहीं लगेगा संचिप्तता का मतलब होता है कि अपनी बहुत बड़ी बातों को छोटे से सेंटेंस में लिख देना यदि किसी भी पैराग्राप को किसी भी बात को जो बहुत बड़ी चलने वाली है उसे हम एक छोटे से बाकी में समझा देते हैं वही कहलाता है संचिप्तता तो आपको इसी प्रकार से लिखना है, कोई भी आपका अगर बैराग्राप है तो उसे कम से कम सब्दों में और संचिप्त करके लिखें ताकि सामने वालों को पढ़ने में बहुत जादा ना लगे फिर अंगला है ब्याकरण, ब्याकरण में क्या होता है? हम जो भी लेटर लिखते हैं उसमें ब्याकरण का बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण योगदान होता है, कहें भी गलती हो गई या फिर कहें भी असुद्धी हो गई तो हमारा लेटर का रूप उहां से बदल जाता है इसलिए जब भी हम letter लिखें तो उसके ब्याकराण को ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है पत्र लेखन का प्रकार कितने प्रकार के होते हैं तो पहला प्रकार जो होता है तो यह होता है अनौपचारिक पत्र और दूसरा होता है आउपचारिक पत्र तो सबसे पहले हम देखेंगे अनौफचारिक पत्र किसे कहते हैं उसके बाद अवचारिक पत्र किसे कहते हैं फिर इसके बाद हम देखेंगे कि हमाने जो फॉर्मेट होता है इन दोनों लेटर्स का अलाग अलग धंग से किस प्रकार से लिखा जाएगा उसको हम दिखाते हैं हमारे सामने स्क्रीन पे आ चुका है अनवचारिक पत्र इस पे आप देख सकते हैं अनवचारिक पत्र पे क्या है इस प्रकार के पत्र में ध्यानिया देना है कि हम जिसे पत्र लिख रहे हैं उससे हमारा निजी संबंध है एबं ब्यक्ति का संबंध भी है और हम अपने सुख इससे कि हमारा संबंध होता है व्यक्तिकत संबंध होता है उन्हें हम अनवचारिक पत्र लिखते हैं directly और अब आगे बढ़ते हैं अवचारिक पत्र में अवचारिक पत्र इस प्रकार के पत्र को लिखते समय हमें यह ध्यान देना है किसे हम पत्र लिख रहे हैं उससे हमारा निजी संबंध नहीं है यदि आपका निजी संबंध भी है तो उसे इस प्रकार के पत्र में या व्यक्त नहीं करना चाहिए अवचारिक पत्र में मुखरूप से संदेश सूचना एवं तथ्यों को अधिक महत्त दिया जाता है इस प्रकार के पत्र संस्था किसी अधिकारी या कारियालाई के लिए लिखा जाता है अवचारिक पत्र जो भी होते हैं यह अधिक्तम अधिकारियों संस्था या किसी कारियालाई के लिए ही लिखे जाते हैं अब यहाँ पास आप देख सकते हैं अनौपचारिक पत्र का जो भी आपका प्रफार्मा होता है इसी प्रकार से होता है आपको उपर में नेम लिखना होता है दिनांग लिखना होता है और आप यहाँ पास पता भी लिख सकते हैं इनका जो भी आपको format लिखनी है तो यहाँ बीच की लाइनों में लिखना होता है और इसके बाद आपका नीचे में फिर से पता होता है तो दोस्तो इसी प्रकार से format होता है अनौप चारिक पत्र का जैसी की यहाँ पास देख सकते हैं एक दोस्त के लिए पत्र लिखा गया है इस पे है दो दिन पहले आपका पत्र मिला आप सभी का समाचार सुनकर हमें बहुत प्रसनता हुई और यहाँ पर भी सब कुसल मंगल है हमारे बड़े भाई की 20 मार्च 2020 को साधी है इसलिए हम चाहते हैं कि आप अपने माता पिता इबंभाई भहन के साथ जरूर हैं आप सभी का हमारे घर में स्वागत है आपकी माता जी और पिता जी को हम प्रडाम कहते हैं आपका मित रदिग विजय सिंग तो दोस्तो इस प् यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि हमने यहाँ पास लिखा है कि एक रजिष्टी पत्र जो है तो हमें प्राप्त नहीं हो रहा है तो इसके लिए मश्तों आपके बीज में होता है कोई बीज बेच में रहेगा और यहां पास आपका पता और नाम होता है वरह दें नाम के आपके साथ में आपको हैं पर पता भी टाओ्धिंगे तो ज्यादा वेटर होगा तो यहांपास आप देख सकते हैं Auch पूस्ट प्राप्त व्हेजा था किन्तु दो महिना बीच चुके हैं और उन्हें अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है हमारे मित्र ने अपने गाउं के पोस्ट आपिस पर जा कर पता किया लेकिन वहां के अधिकारी कहते हैं कि यहां ऐसा कोई भी पत्र नहीं आया है स्पीड पोस्ट का आप नंबर भी दर्सा सकते हैं यहें एक format है दोस्तो इसी प्रकार से आपको लेटर लिखना है इसका जो बिसे है बिसे कुछ भी हो सकता है जैसी कि आपको अपचारिक लेटर में आ सकता है कि आँगे की पढ़ाई करने के लिए कोई भी पत्र लिख लिए ये एक format के साथ में दिखाया गया है यहाँ पास जो बिसे बस्तू है बिसे बस्तू आपकी कुछ भी हो सकती है तो आपको इस बिसे के अनुसार यहाँ पास जो matter based का complete करना है तो आपको ही बनाना पड़ेगा दोस्तो आज के लिए इतने ही यदि यह वीडियो पसंद आई होते से लाइक जरूर करें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एवं बगल में दीख रहें बेल आइकन को भी जरूर दबाएं हम मिलते हैं दोस्तों आपसे अंगले वीडियो में अभी के लिए गुडबाई थैंक्स फॉर वाचिंग